जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत करता हूं आपके अपने भाई के यूट्यूब चैनल prediction Raja में। दोस्तों अभी हम बात करेंगे कि मैं कैसे Investment करता हूं, जो मैं हमेशा अपने आप को प्रॉफिट में रख लेता हूं, और कहां-कहां आप लोग किस तरह का मिस्टेक करते हो। तो इस वीडियो को आपको जो है बारीकी से हर एक पॉइंट को देख लेने हैं। वीडियो लगभग जो है वो आपको पाँच से लेके दस मिनट के बीच में बनते दिखेंगे। आपको मैं वीडियो के स्टार्टिंग में ही बोल दूं, अगर आप किसी भी मैच का फाइनल Fantasy टीम चाहते हो तो उसके लिए आपको मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना चाहिए। टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए आपको एक छोटा सा काम करना है, आपको चले जाना है इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में, और वहां पे जाने के बाद आपको सबसे टॉप में दिखेंगे मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक, उसके ऊपर क्लिक करके आप सभी को यहाँ पे ज्वाइन कर लेना है। अब दोस्तों आइए मैं फटाफट मुद्दे को लेके बात कर लेता हूं कि हम लोग या फिर आप लोग, मैं तो उन चीज़ों पर काम कर चुका हूं, लेकिन आप लोग कहां कहां गलती करते हो। अब जैसे कि मैं एग्जांपल पे आपको बताता हूं कि मैंने जो नेक्स्ट पांच मैच कवर किया वो आपके सामने कुछ ऐसे होंगे। जस्ट लाइक दोस्तों मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूं, ठीक है। अब मैंने जो नेक्स्ट फोर मैच कवर किया, मान लो यहाँ पे कतर वर्सेस बहरीन, उसके अलावा तंजानिया वर्सेस रवांडा, और यहाँ पे सिडनी सिक्सर्स वर्सेस होबर्ट और उगांडा वर्सेस तंजानिया। अब देखिए ये चार मैच मैंने कवर किए, एग्जाम्पल बोल रहा हूँ, ऐसा नहीं कि मैं नेक्स्ट आपको शेड्यूल दे रहा हूँ, ठीक है। अब आप लोगों में से बहुत सारे भाई क्या करोगे, इस मैच को बहुत ज़्यादा हाईलाइट कर लोगे, भाई साहब मैं तो कुछ प्लेयर को जानता हूँ, तो इस मैच में आप अपना बड़ा Investment कर देते हो। बाकी के जो तीन मैच हैं, ये कतर वाले, तंजानिया वाले और युगांडा वाले, इस तीन में से तो बहुत दो भाई ऐसे होते हैं कि एक दो मैच मिस ही कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे वो Investment अपना बहुत ही कम कर लेते हैं। अब मैं किस तरीका से Investment करता हूँ देख लो। अगर दोस्तों मैं चौंतीस सौ निन्यानवे का आज सुबह में मूड बनाया कि मैं पर मैच में पाँच कंटेस्ट खेलूंगा, तो ये मैच हो या फिर तंजानिया वाला हो या फिर सिडनी वाला हो या फिर युगांडा वाला हो, सभी में मैं पाँच पाँच कंटेस्ट खेलूंगा। ध्यान रखिएगा इस बात को। ये पैंतीस सौ में जो होते हैं दस हज़ार रुपीज़ वाले थ्री मेंबर, मैं हमेशा थ्री मेंबर प्रीफर करता हूँ। तो यहाँ पे मैंने हर एक मैच में जो है वो पाँच पाँच कंटेस्ट खेले। अब यहाँ पे आपको कौन सी गलती नहीं करनी है, एक मैच में Investment बढ़ा के बाकी के तीन मैच को या तो इग्नोर कर देना है, या फिर दोस्तों यहाँ पे बाकी के तीन मैच में Investment कम करना है। ये मिस्टेक आपको कतई नहीं करना है, ध्यान से देखिएगा यहाँ पे। सॉरी दोस्तों एक कॉल आ गया था। तो यहाँ पे आइए हम आगे बात कर लेते हैं। एग्जाम्पल आपको मैं बता रहा हूँ कि मान लो कि मैंने चौंतीस सौ निन्यानवे का पाँच यहाँ पे खेला, पाँच यहाँ पे, पाँच यहाँ पे, पाँच यहाँ पे, ठीक है। मैंने टोटल कितने कंटेस्ट ज्वाइन किए यहाँ पे, पाँच, दस, पंद्रह, बीस। अब मेरा Investment कितना हो गया। अब आप अपना बजट के अकॉर्डिंग Investment सेट कर सकते हो।
अब यहाँ पे देखिए मैं यहाँ पे चौंतीस सौ निन्यानवे इंटू जो है फाइव कर लेता हूँ, ठीक है। तो मेरा एक मैच में Investment हो गया सत्रह हज़ार चार सौ पंचानवे रुपया। मान के चलता हूँ मैं टोटल दिन में पाँच मैच खेलता हूँ तो इंटू मैं यहाँ पे पाँच कर देता हूँ, ठीक है। अब सत्रह हज़ार के समथिंग में मेरा एक मैच में Investment था, टोटल जो मेरा एक दिन का Investment हो गया वो सतासी हज़ार चार सौ पचहत्तर रुपीज़, सतासी हज़ार चार सौ पचहत्तर रुपीज़। राजा भाई इतना हम Investment नहीं कर सकते हैं, तो भाई मैं आपको कहाँ कह रहा हूँ कि आप इतना Investment करो। आप जो है सतहत्तर वाला हो, सत्रह वाला हो, सत्ताईस वाला हो, या फिर जो भी आप थ्री मेम्बर एफर्ट कर सकते हो कम से कम पाँच मैच में। तो अगर मैं मान लो कि इतना यहाँ पे Investment कर देता हूँ, तो मैंने अगर एक मैच में पाँच पाँच कंटेस्ट खेले तो पाँच मैच में पच्चीस कंटेस्ट हो गया। अब मैं मान लेता हूँ कि पाँच में से सिर्फ मेरा दो मैच अच्छा जाता है, बाकी का तीन मैच मेरा बहुत अच्छा नहीं जाता है। उसके बावजूद हमने जो पच्चीस कंटेस्ट खेले हैं वहाँ मैं ज़्यादा विन नहीं करूँगा, मैं सिर्फ अपने आप को जो है दस कंटेस्ट जितवा रहा हूँ। इतना तो विन कर जाओगे भाई साहब। चालीस परसेंट के आसपास अगर आप रिजल्ट नहीं देते हो, आप मेरे टीम से खेलो किसी और के टीम से खेलो, लेकिन अगर आप चालीस परसेंट के आसपास रिजल्ट नहीं देते हो तो कहीं ना कहीं आप ब्लंडर मिस्टेक कर रहे हो। इसके बाद कोई ऐसा एक दो दिन निकल सकता है जहां पे आपका विनिंग जो है वो आठ ही निकले, सात ही निकले, लेकिन दोस्तों कोई ऐसा भी तो दिन आएगा जहां पे आप पंद्रह निकाल लोगे, सत्रह निकाल लोगे। तो वहां पे आपको अगर मान लो कि ये दिन महीना में तीन चार दिन आता है तो ये भी दिन तो आपको महीना में तीन चार दिन देखने को मिल जाएंगे। तो ओवरऑल देखो, अगर मैंने बिल्कुल सेफ खेला, अगर मैं दोस्तों यहाँ पर बिल्कुल रिस्क नहीं लिया, सिर्फ मैं दोस्तों मानता हूँ कि पच्चीस में से मैं दस कंटेस्ट विन किया, सिर्फ दस कंटेस्ट मैंने विन किए, इतना तो कर लोगे। अगर कर लोगे तो कमेंट सेक्शन में जाके यस लिखिए। अगर दोस्तों आप इतना विन नहीं करते हो, मैं आपको अब भी बोलूँगा कुछ नहीं करना है। Dream11 या फिर विजन 11 या फिर दुनिया के तमाम 11 जहाँ पे आप खेलते हो उसके ऊपर क्लिक किए रहिए और एक दिखेगा आपको अनइंस्टॉल वाला सेक्शन, आंख बंद करके जो वैलेट में पैसा है उसको विड्रॉल कर लीजिए और दोस्तों उस एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर दिए। इसका मतलब यह है कि ये फील्ड आपके लिए नहीं बना है अगर आप फोर्टी परसेंट रिजल्ट नहीं देते हो तो। कहावत भी है दोस्तों, अगर आप पढ़ाई भी करते हो फोर्टी परसेंट अगर आप मिनिमम मार्क्स नहीं लाते हो तो मैं बोलूँगा वहां से आपको दूरी बना के किसी और फील्ड में ट्राई करना चाहिए। अगर दोस्तों आपको लग रहा है कि ये बात में जान है, कमेंट सेक्शन में आप जाकर जरूर बताइए। अब दोस्तों अगर आपने दस कंटेस्ट विन किया बिल्कुल सेफ होके, तो आपको कितना मिल गया रेवेन्यू, टेन इंटू टेन के मीन्स दस हज़ार, तो आपके पास आगे लाख रुपया, ठीक है। अब आपने कितने लगाए थे, आपने लगाए थे सतासी हज़ार के आसपास, आया लाख रुपया। तो मोटा मोटी आप ये मान के चलो कि आप अगर बिल्कुल सेफ खेल गए तो आपको दिन का तेरह हज़ार प्रॉफिट आ गया। अब दोस्तों यहाँ पे मैं मानता हूं कि कोई दिन ऐसा भी आएगा जहां पे आप सात ही कंटेस्ट निकालोगे तो सत्तर हज़ार रुपये आपको रिटर्न मिला, मिला रिटर्न ना। उसके बाद आपने Investment कितना किया, सतासी हज़ार, और लॉस कितना का, सत्रह के का, सत्रह हज़ार के आसपास का आपको लॉस गया। लेकिन अगर दोस्तों किसी दिन पच्चीस में से पंद्रह से सत्रह निकलता है तो आपको वहाँ पे आ जाएंगे सत्रह हज़ार रुपीज़ एक दिन में, वहाँ पे मीन्स एक लाख सत्तर हज़ार रुपीज़। अगर सत्रह कंटेस्ट निकल गया तो पंद्रह में डेढ़ लाख रुपीज़, प्रॉफिट कितना हो जाए आपका, तेरह हज़ार इधर से और सत्तर हज़ार रुपीज़ इधर से, मोटा मोटी तिरासी हज़ार रुपीज़ आप एक दिन में प्रॉफिट निकाल लोगे अगर आपका दिन अच्छा रहा तो। ये बड़े वाले कंटेस्ट को मैंने आपको लेके बताएं, आप उसी अकॉर्डिंग यहाँ पे जो है सेवेंटी सेवन रख, रख सकते हो, यहाँ पे आप वन ट्वेंटी फाइव रख सकते हो, यहाँ पे आप टू ट्वेंटी फाइव रख सकते हो, जो भी आपका बजट लॉ करे वो आप रख सकते हो। मैं रिकमेंड करूंगा आपको कि आप जो Investment करते हो या तो तीन कंटेस्ट खेलिए, या फिर पाँच खेलिए, या फिर सात खेलिए, या फिर नौ खेलिए। मैं स्पेशली प्रीफर करूंगा तीन या फिर पाँच में से किसी भी एक आ, का मतलब नंबर को चूज कर लो और उस अमाउंट के उस नंबर के कंटेस्ट जो है आप सेम अमाउंट का खेला करो जो भी मैच खेलते हो। आप ये डिसाइड मत करो कि ये मैच अच्छा है मेरे लिए, ये मैच बुरा है। आप अगर दोस्तों अवेलेबल रह सकते हो तो जो भी मैच मैं कवर करता हूँ सारे मैच खेलिए। अगर अवेलेबल नहीं हो, कोई काम है, तब तो कोई बात ही नहीं दोस्तों। अब इनकेस आप मान लो कि कल पाँच मैच हैं, ठीक है, आपने पांच में से क्या किया, दो मैच में खेले पांच पांच कंटेस्ट, बाकी के मैच में खेले दोस्तों आप एक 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 कंटेस्ट। तो टोटल कितना कंटेस्ट आपने खेला, दो मैच में पांच पांच खेले मतलब दस कंटेस्ट, और बाकी के मैच में तीन कंटेस्ट मतलब टोटल तेरह कंटेस्ट खेले। आपका ये तीनों मैच अच्छा चला गया, बहुत अच्छा चला गया, आप जीते कितने कंटेस्ट, तीन कंटेस्ट। ये दोस्तों आपका दो मैच अच्छा नहीं गया, आप दस कंटेस्ट हार गए, इसका मतलब आप अभी भी सात कंटेस्ट लॉस में हो। इसका मतलब सात कंटेस्ट का जो प्राइस होगा वो आप अभी भी निगेटिव में हो। ये चीज़ें आपको नहीं करना है, जो कि मैं आपको बता दूं लगभग Fantasy के अस्सी परसेंट यूजर ये काम करते हैं और वो हमेशा निगेटिव में ही रहते हैं, हमेशा लॉस में ही रहते हैं, और उनका दोस्तों दरिया दिल मुझे कमेंट सेक्शन में देखने को मिलता है। तो अगर आप इन चीज़ों के ऊपर काम कर सकते हो तो ज़रूर कीजिए, नहीं कीजिएगा तो दोस्तों आपको लॉस में जाने से कोई भी नहीं रोक सकता है। इस बात को ध्यान रखना है। कड़वी सच है, आपको मानना पड़ेगा। जो भी मैच आप खेलते हो वहाँ पे सिंपल एक बजट फिक्स करो और वो आप Investment में डिसाइड करो कि कौन से कंटेस्ट खेलने हैं, वही कंटेस्ट खेलिए, उतना ही कंटेस्ट खेलिए और जितना आपने बजट सेट किया है उतना ही रुपीज़ का खेलिए। और आप मुझे पंद्रह दिन से लेके एक महीने के अंदर फीडबैक दीजिए कि आपका रिजल्ट यहाँ पे कैसा रहा। उम्मीद करता हूँ ये छोटा सा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। एंजॉय कीजिए, अच्छा खासा विन कीजिए। अभी भी अगर आपके पास कोई भी छोटा सा डाउट्स हो तो कमेंट सेक्शन में जाकर जरूर पूछिए, मैं जल्द से जल्द आपके डाउट्स को क्लियर करने का कोशिश करूंगा। मेरा हमेशा से मानना है दोस्तों कि आपके अंदर किसी भी तरह का संकोच नहीं होना चाहिए। अगर आपको कहीं भी किसी भी चीज़ को समझने में दिक्कतें आ रही हैं तो दोस्तों आपको बेहिचक होकर पूछनी चाहिए। जहां तक मेरा खुद का चार से पाँच साल का एक्सपीरियंस है, मैं आपको बेहतर से बेहतर जवाब देने का कोशिश करूंगा। ठीक है दोस्तों।